उत्तराखंड के चमोली जिले में गिलेशियर तूटने के बाद मची तबाही पर किसान नेता राकेश टिकैत का बड़ा बयान सामने आया है राकेश टिकैत ने प्रभावित लोगों की हर संभव मदद करने का वादा किया है राकेश टिकैत ने चमोली में हुए हाजसे पर ट्वीट करते हुए कहा उत्राखंड के चमोली जनपत में विश्नु प्रयाग बांध तूटने से भारी आपदा के कश्ट दायक समाचार प्राप्त हो रहे हैं इश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि शेतर के आसपास के लोगों की रक्षा करें समस्थ कार करता एवं किसान साथियों आप आपदा के शेतर में राहत का कारी करें रिशिकेश से 13-14 किलोमीटर की दूरी पर तपोवन डैम है जहां पर पानी एकठा हुआ है तपोवन डैम के सुरंग में काम चल रहा था जहां करीब 100 करमचारी काम कर रहे थे जिन में से 19 लोगों की लाश नदी से मिली है ITBP की टीम वहां बचाओ कारेकर फसे हुए लोगों को बचाने का काम कर रही है